The solution to the recurrence equation t2 raised to power k is equal to 3t2 raised to power k minus 1 plus 1 is when t of 1 is equal to 1 इस question को हमें solve करना है ये gate वोजाद दो में आया है ये combinator का questions है तो इस question को solve करने के लिए हम लोग t2 का power k को हम लोग xnk को ले लेंगे जब इसको हम लोग xn के equal लेंगे तो हम लोग जो ये equation है वो कुछ इस तरह बन जाएगा xn is equal to 3xn minus 1 plus 1 जो का xn minus 3xn minus 1 is equal to 1 इसका हम लोग homogeneous solution पहले निकालेंगे और फिर particular solution निकालेंगे तो पहले homogeneous solution निकालते हैं homogeneous solution में क्या होगा जो xn होगा xn minus 3xn minus 1 ये is equal to 0 हो जाएगा अब हो जाएगा t minus 3 is equal to 0 and t is equal to 3 homogeneous solution क्या होता है homogeneous solution होता है xn is equal to c1 t का पावर n t हमारे पास 3m तो c1 3 का पावर n ये xn ये homogeneous solution है अब निकालेंगे हम लोग पार्टिकुलर solution पार्टिकुलर solution किसी योग confusion हों कि मैं ऐसा क्यों लिखा हूँ is equal to 0 q क्यों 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 कि ये formula है हम लोग homogeneous solution निकालते हैं समय is equal to 0 करते हैं और यहां पर इसको t बानके t क्यों निकालते हैं और फिर ये भी formula xn is equal to c1 t का पावर n अब पार्टिकुलर solution क्या करते हैं पार्टिकुलर solution में हम accent की जगा पर t put कर देते हैं तो मिलेगा d minus 3 d is equal to 1 यह हम मिलेगा minus 2d is equal to 1 यहनि कि d is equal to minus 1 by 2 मिलेगा ठीक है d is equal to minus 1 by 2 आगया अब जो हम लोग complete solution होगा वो पार्टिकुलर solution plus homogeneous solution होगा तो हम लोग इसको दोनों का add करेंगे तो हमें क्या मिलेगा हमें मिलेगा t2k is equal to यह क्या है c1 3 raise to power कि यह क्या है minus 1 by 2 हम लोग given है t1 is equal to 1 हम लोग को given है ठीक है t1 is equal to 1 given है अगर हम लोग ऐसा करते हैं कि यह इसके जगा पर हम लोग 1 put कर देते हैं तो हमारी value जो होगी 1 आएगी तो ऐसा करते हैं 1 is equal to c1 के की जगा पर हम लोग 1 put करते हैं के की जगा पर 0 put करते हैं तक यह 2 का पार 0 तभी नो 1 आएगा तो की के जगा पर 0 put करेंगे तो यहाँ पर 0 minus 1 by 2 तो मेलेगा 1 is equal to c1 minus 1 by 2 तो c1 मेलेगा हम लोग को 1 plus 1 by 2 जो होगा 3 by 2 ठीक है तो अफिर से complete solution जो होगा वो क्या होगा वोगा t 2 raise to power k c1 की value हम मिल गई 3 by 2 यह है 3 raise to power k k minus 1 by 2 यह हमारा answer होगा complete solution का मैं को c1 कैसे निकाला c1 को t1 is equal to 1 हमें question हमें given है तो हमें यहाँ पर 2 कप और k 2 कप और k 1 कप होगा 2 कप और k 1 होगा अभी होगा जब k is equal to 0 होगा तो मैंने यहाँ पर k put कर दे निकाल लिया तो इस तरह से मैंने complete solution find कि अगर आको वीडियो पसंद आयो अगर आको वीडियो पसंद आयो तो चैनल को subscribe करें और वीडियो को like करें and share करें सब्सक्राइब करना ना वोलें और भी गेट के और यह वीडियो देखतें के लिए थेंक्यू